नमस्कार, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। देखिए, देश के बड़े कॉमेडियन राजू श्रीवास्तव का निधन हो गया है। वहीं बिहार में अगर आप तेज गाड़ी चलाते हैं तो ये खबर आपके लिए है। वहीं देखिए, सुशील मोदी पर रमानंद यादव ने फिर मानहानि का परिवाद दायर कर दिया है। वहीं देखिए, बिहार के सासाराम में मालगाड़ी बेपटरी होने से कई ट्रेनें प्रभावित हो गई है। तो वहीं देखिए, आज भी बिहार में उन्नीस जिलों में बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। तो आखिर क्या है पूरी खबर आपको विस्तार से बताएंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की पहली और बड़ी खबर से। तो चलिए पहली खबर में देखिए, कॉमेडियन राजू श्रीवास्तव का निधन, दिल्ली एम्स में ली अंतिम सांस। जी हाँ, बड़ी खबर बॉलीवुड गलियारे से आ रही है, जहां कॉमेडियन राजू श्रीवास्तव का निधन हो गया। उन्होंने दिल्ली एम्स अस्पताल में अंतिम सांस ली है। पिछले कई दिनों से उनकी तबीयत खराब चल रही थी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राजू श्रीवास्तव बयालीस दिनों से एम्स में एडमिट थे। राजू श्रीवास्तव को 10 अगस्त को इलाज के लिए एम्स में भर्ती कराया गया था। अंठावन साल की उम्र में उन्होंने अंतिम सांस ली है। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में तेज गाड़ी चलाने वाले हो जाए सावधान, पकड़े गए तो रद्द होगा लाइसेंस। जी हाँ, बिहार के वैसे लोग जो गाड़ी फुल स्पीड में चलाते हैं, अब वे सावधान हो जाइए, क्योंकि ट्रैफिक पुलिस की आप पर पैनी नजर रहने वाली है। तेज गाड़ी चलाना आपके लिए मुसीबत साबित हो सकती है, क्योंकि पकड़े जाने पर आपका ड्राइविंग लाइसेंस रद्द कर दिया जाएगा। पिछले दो दिन की बात करें तो तीस ऐसे लोग पकड़े जा चुके हैं जिनका जिनका ड्राइविंग लाइसेंस रद्द करने के लिए डीटीओ ऑफिस को लिखा गया है। दरअसल राजधानी पटना में हर रोज कई लोग सड़क हादसे का शिकार हो रहे हैं। इसके पीछे सबसे बड़ा कारण यही है कि तेज गति से गाड़ी चलाते कई लोगों की जान भी चली जाती है, तो कई लोग घायल होकर रह जाते हैं। इतना ही नहीं, कई बार निर्दोष लोगों को भी अपने जान की कीमत चुकानी पड़ती है। लेकिन अब ट्रैफिक पुलिस हरकत में आ गई है। कई सालों से पटना में गंगा पथ, अटल पथ और दीघा एम्स एलिवेटेड रोड इत्यादि तेज रफ्तार सड़क का निर्माण हुआ है। इन पर कई बाइकर्स न केवल खतरनाक तरीके से बाइकर चलाते हैं, बल्कि जान को जोखिम में डालकर स्टंट तक करते हैं। वहीं एक्सप्रेसवे पर वाहन चालक गति सीमा का पालन भी नहीं करते हैं। इसको लेकर ट्रैफिक पुलिस लगातार वाहनों का चालान कर रही है। विशेष अभियान के तहत गत दो दिन में जेपी गंगा पथ और दूसरे जगहों पर तेज गति से वाहन चलाने वालों पर कार्रवाई की गई है। पुलिस ने उन सभी तीस चालकों के ड्राइविंग लाइसेंस रद्द करने की अनुशंसा की है। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में आज भी मौसम रहेगा सुहाना, उन्नीस जिलों में अलर्ट जारी, बारिश के साथ वज्रपात की आशंका। जी हाँ, बिहार में इन दिनों जमकर बारिश हो रही है, लोगों को गर्मी से राहत भी मिली है। किसानों के लिए ये काफी अच्छा समय है। वहीं कुछ जिलों में इसका बुरा असर भी देखने को मिल रहा है। बीते दिन बिजली गिरने से बिहार में ग्यारह लोगों की मौत भी हो चुकी है। मौसम विभाग ने लोगों को अलर्ट रहने के लिए गाइडलाइन का पालन करने को कहा है। बता दें कि उन्नीस जिलों में बारिश और वज्रपात को लेकर एक बार फिर से मौसम विभाग के द्वारा अलर्ट जारी कर दिया गया है। इन जिलों में आज बारिश होने की अच्छी संभावना है। वहीं बाकी जिलों में भी मौसम सुहाना रहने की उम्मीद है। मौसम विभाग के अनुसार आज बिहार के उन्नीस जिलों में अच्छी बारिश होगी। इन जिलों में मेघ गर्जन के साथ वज्रपात की प्रबल संभावना है। इसमें पटना, पूर्वी चंपारण, गोपालगंज, सिवान, सारण, बक्सर, भोजपुर, कैमूर, रोहतास, औरंगाबाद, अरवल, गया, जहानाबाद, नालंदा, नवादा, शेखपुरा, लखीसराय और बेगूसराय शामिल है।
बड़ी खबर में देखिए, बीजेपी के सामने कभी लालू झुकेगा नहीं, राज्य परिषद की बैठक में बोले 2024 में देश से भगा देंगे। जी हाँ, लंबे समय के बाद बिहार की राजनीति में एक्टिव हुए आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने बीजेपी पर जमकर हमला बोला है। आरजेडी राज्य परिषद की बैठक में लालू यादव ने बीजेपी के दंगाई पार्टी बताते हुए कहा कि दंगाइयों के सामने हर पार्टी झुकी है, लेकिन मैं अब तक झुका नहीं हूँ। उन्होंने कहा कि अगर मैं उनके आगे झुक जाता तो शायद मुझे जेल नहीं जाना पड़ता, लेकिन इतना कुछ होने के बाद भी मैं अपनी बातों पर कायम रहा हूँ। आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने कहा कि आरएसएस बीजेपी से हमारी पुरानी दुश्मनी है, वे लोग हमें झुकाने की पूरी कोशिश कर रहे थे, लेकिन मैं नहीं झुका और नहीं झुकने वाला हूँ। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि नीतीश कुमार विपक्ष को एकजुट कर रहे हैं और इस बार 2024 में बीजेपी को धूल चटा कर रहेंगे। इसके अलावा लालू प्रसाद यादव ने कहा कि जब मैं बिहार का मुख्यमंत्री था तो गरीबों के लिए घर और झोपड़ियों में जाकर महिलाओं से पूछता था कि कुछ खाना बना है क्या, वे खाने में मुझे मकई की रोटी और सब्जी खिलाते थे। ऐसा करने से अपनेपन का पता चलता है। मेरी सरकार में सब लोग प्रेम और खुशी से रहते थे। उन्होंने कहा कि जब से बिहार में महागठबंधन की सरकार आई है तब से बीजेपी जंगल राज का रट लगा रही है। उन लोगों का मकसद सिर्फ सरकार को तोड़ना है, लेकिन बीजेपी को कोई मौका नहीं देंगे कि वे हमारे सरकार पर सवाल उठा सके। वहीं आगे देखिए, राज्य परिषद की बैठक में बोले तेजस्वी, कहा जो डरेगा वह मरेगा, जो लड़ेगा वो जीतेगा। जी हाँ, राजद प्रदेश कार्यालय में राष्ट्रीय जनता दल के राज्य परिषद की बैठक हुई। बैठक में राज्य भर से आए पार्टी के प्रतिनिधि शामिल हुए। वहीं आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद, शरद यादव, तेजस्वी यादव समेत पार्टी के सभी बड़े नेता और कार्यकर्ता मौजूद रहे। बैठक को संबोधित करते हुए उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने कहा कि जो डरेगा वो मरेगा और जो लड़ेगा वो जीतेगा। आखिरकार हमने जीत हासिल की और बिहार में एक बार फिर महागठबंधन की सरकार बनी है। हम सात दल एक साथ खड़े हैं और इसका बड़का छोटा पार्टी यानी एक तरफ खड़ा है। महागठबंधन बनने से पूरे देश में अच्छा संदेश गया है। इतनी आसानी से बिहार में महागठबंधन की सरकार बन गई, बीजेपी वालों को आता पता तक नहीं चला। हमारी जितनी भूमिका है उतना आप लोगों की भी भूमिका है। साथ ही तेजस्वी यादव ने कहा कि विपक्ष को दबाने के लिए हर तरह की कोशिश बीजेपी ने की थी, लेकिन तमाम मुश्किलों के बीच हमने बिहार में सरकार बनाई। इसके लिए हम मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, शरद यादव और राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव जी को धन्यवाद देते हैं। बड़ी खबर में देखिए, सुशील मोदी पर मंत्री रामानंद यादव ने दायर किया मानहानि का परिवाद, तेईस सितंबर को होगी सुनवाई। जी बिहार में जारी सियासी हलचल के बीच एक बड़ी खबर सामने आई है। राज्य के खनन मंत्री डॉक्टर रामानंद यादव ने बीजेपी के राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी के खिलाफ मानहानि का परिवाद दायर किया है। आपको बता दें कि इसके पहले सुशील मोदी ने रामानंद यादव के खिलाफ मानहानि का परिवाद दाखिल किया था। रामानंद यादव का सुशील मोदी पर आरोप है कि जब कैबिनेट का विस्तार हुआ तो सुशील कुमार मोदी ने कहा कि इसमें आपराधिक छवि के लोगों की भरमार है। उन्होंने ललित यादव, रमानंद यादव, सुरेंद्र यादव और कार्तिक कुमार का नाम लेते हुए कहा कि ये लोग आपराधिक पृष्ठभूमि के हैं। ललित यादव वह व्यक्ति है जिन्होंने ड्राइवर दीनानाथ बेढ़ा का नाखून उखाड़ लिया था। इस घटना पर लालू यादव ने उन्हें अपने मंत्रिमंडल से निकाल दिया था। दरअसल ये पूरा मामला तब शुरू हुआ जब रामानंद यादव ने सुशील कुमार मोदी पर आरोप लगाते हुए कहा था कि मोदी के पास आय से अधिक संपत्ति है। उन्होंने पटना के एक मॉल और फ्लैट को भी सुशील मोदी का होने का दावा किया था। इसके बाद सुशील मोदी ने उन्हें खुली चुनौती दे दी और कहा कि यदि आप इसे स्पष्ट नहीं करें तो मैं आपके खिलाफ केस दर्ज करूंगा। और अंत में ऐसा ही हुआ। सुशील मोदी ने रामानंद के खिलाफ मानहानि का परिवाद दायर कर दिया, जिसके बाद अब रामानंद यादव ने भी सुशील मोदी के खिलाफ केस दर्ज कर दिया है, जिसकी अगली सुनवाई तेईस सितंबर को होगी। बड़ी खबर में देखिए, सासाराम में मालगाड़ी बेपटरी होने से गया दीनदयाल उपाध्याय रेलखंड पर परिचालन ठप, कई ट्रेनें हुई प्रभावित। जी हाँ, बिहार के सासाराम जिले से गुजरने वाले गया दीनदयाल उपाध्याय रेल मार्ग पर बुधवार के अगले सुबह कुम्हाड़ स्टेशन पर एक मालगाड़ी बेपटरी उतर गई, जिससे गया दीनदयाल उपाध्याय रेल मार्ग बाधित हो गया है। इस दुर्घटना से गया हावड़ा मुगलसराय लाइन पर चौदह पैसेंजर ट्रेनों का परिचालन प्रभावित, सभी ट्रेन अलग अलग स्टेशनों पर रुकी है। इधर पूर्व मध्य रेलवे के सीपीआर वीरेंद्र कुमार ने बताया कि परिचालन सामान्य होने में वक्त लगेगा, घटना के कारणों की जांच होगी। उन्होंने चौदह ट्रेनों के फंसे होने की जानकारी दी है। खबर में देखिए, नीतीश कैबिनेट मीटिंग में सोलह प्रस्तावों पर लगी मुहर, बारह जिलों में बनेगा ओबीसी प्लस टू कन्या विद्यालय। जी हां, मंगलवार को हुई नीतीश कैबिनेट की मीटिंग में कुल सोलह प्रस्तावों को मंजूरी दे दी गई है। बताया जा रहा है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कल कैबिनेट की बैठक बुलाई थी। मुख्य सचिवालय में मंत्रिमंडल कक्ष में हुई मीटिंग में कई महत्वपूर्ण प्रस्तावों पर कैबिनेट ने सर्वसम्मति से निर्णय लिया है। कुल सोलह प्रस्तावों को पारित कर दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सूबे के बारह जिलों कैमूर, सुपौल, पूर्वी चंपारण, सिवान, जहानाबाद, मुजफ्फरपुर, खगड़िया, शेखपुरा, गोपालगंज, बेगूसराय, भोजपुर और बक्सर में पाँच सौ बीस छात्राओं की क्षमता वाले बारह ओबीसी आवासीय प्लस टू बालिका उच्च विद्यालय के भवन के निर्माण की स्वीकृति दे दी गई है। इसके लिए कुल अनुमानित लागत लगभग 550 करोड़ रुपए की मंजूरी दी गई है। इस योजना के जरिए लगभग 6200 छात्राएं लाभान्वित होगी। अगली बड़ी खबर में देखिए, बिहार कैबिनेट की बैठक में स्वास्थ्य के लिए सात हजार नौ सौ नब्बे पदों का सृजन, समस्तीपुर और छपरा में खुलेंगे नए मेडिकल कॉलेज। जी हाँ, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में कल बिहार मंत्रिमंडल की बैठक की गई। कैबिनेट की बैठक में सोलह एजेंडों पर मुहर लगी है। इस कैबिनेट की बैठक में तेजस्वी यादव के स्वास्थ्य विभाग के लिए कई फैसले लिए गए हैं। इस कैबिनेट में स्वास्थ्य विभाग के लिए सात हजार नौ सौ नब्बे पदों का सृजन किया गया है। वहीं छपरा और समस्तीपुर में नए मेडिकल कॉलेज खोलने का प्रस्ताव भी पास किया गया है। इसके अलावा सदर अस्पतालों में ड्रेसर के पदों के सृजन की स्वीकृति दी गई है। छपरा मेडिकल कॉलेज के लिए चार सौ तेईस नए पदों के सृजन की स्वीकृति दी गई है। कैबिनेट की बैठक में बिहार के पैंतीस सदर अस्पतालों में ड्रेसर के अतिरिक्त पदों के सृजन की आवश्यकता को देखते हुए कुल दो सौ दस पदों के सृजन की स्वीकृति दी गई है। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में बम्पर बहाली, सिविल कोर्ट में सात हजार छह सौ पदों पर निकली है वैकेंसी, आज से करे ऑनलाइन आवेदन। जी हाँ, बिहार के युवाओं से जो 10 लाख नौकरी देने का वादा किया गया था वो अब पूरा होते दिख रहा है। राज्य के सिविल कोर्ट में बम्पर बहाली निकली है। इस बहाली के तहत क्लर्क, स्टेनोग्राफर, कोर्ट रीडर, गवाही लेखक और चपरासी के कुल सात हजार छह सौ बिरानवे पदों पर भर्ती होगी। इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। अभ्यर्थी इसके लिए आज से आवेदन कर सकते हैं। वहीं 20 अक्टूबर 2022 के बाद एप्लीकेशन की प्रक्रिया बंद कर दी जाएगी। साथ ही आपको बता दें कि इन सभी पदों पर अप्लाई करने के लिए किसी भी अभ्यर्थी की उम्र इक्कीस से सैंतीस साल तक होनी चाहिए। वहीं अगर महिलाओं, ईबीसी और ओबीसी की बात करें तो इन्हें तीन साल की छूट दी गई है, यानी वे 40 साल तक की उम्र तक आवेदन कर सकेंगे। वहीं एससी और एसटी के महिलाओं और पुरुष को उम्र सीमा में पाँच साल की छूट मिली है। इच्छुक अभ्यर्थी की योग्यता की बात करें तो दसवीं पास से लेकर ग्रेजुएशन किए हुए छात्र इन पदों के लिए आवेदन दे सकेंगे। ऑनलाइन आवेदन भरने के लिए छात्र W W dot district dot e court dot government dot in dot Patna पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। खबर में देखिए, बिहार बोर्ड से पुराने सर्टिफिकेट व मार्कशीट निकालना हुआ महंगा, देने होंगे अब इतने रुपये। जी हाँ, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने उच्च माध्यमिक परीक्षा के लिए विभिन्न कागजातों के लिए संशोधित शुल्क जारी कर दिया गया है। अब पंद्रह वर्ष एवं पंद्रह वर्ष के बाद कागजात निकालने के लिए पच्चीस सौ रुपये देने होंगे। ऐसे में 1980 से पहले वाले स्टूडेंट अगर अपना प्रमाण पत्र निकालना चाहते हैं तो इसके प्रोसेस के लिए प्रोसेस शुल्क देना होगा। प्रोसेस शुल्क अलग अलग निर्धारित की गई है। पहले बोर्ड द्वारा प्रोसेस शुल्क नहीं ली जाती थी। बोर्ड द्वारा आयोजित 5 सितंबर 2022 की बैठक में यह निर्णय लिया गया है। वहीं 16 सितंबर को बोर्ड सचिव ने इसे लागू कर दिया है। इसके बाद बोर्ड के सभी नौ प्रमंडल के क्षेत्रीय कार्यालय में से सोमवार को नोटिस बोर्ड पर चिपका दिया गया है। अगली बड़ी खबर में देखिए, बिहार में अगले एक सप्ताह तक होगी अच्छी बारिश, 26 जिलों में ठनका को लेकर अलर्ट। जी हाँ, बिहार का मौसम बीते कई दिनों से सुहाना बना हुआ है। राज्य के अधिकांश हिस्से से लगातार बारिश हो रही है। मौसम में इस परिवर्तन की वजह से राज्य के किसानों को बहुत ही लाभ हो रहा है, लेकिन वहीं दूसरी तरफ मौसम में बदलाव होने से वर्षा के साथ साथ वज्रपात भी हो रहा है। इससे कई लोगों ने अपनी जान भी गंवा दी है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार राज्य में अभी अगले एक सप्ताह तक मानसून सक्रिय रहेगा और साथ ही अच्छी बारिश होने की संभावना है। कुछ जिलों में वज्रपात के साथ तेज बारिश होगी तो वहीं कुछ जिलों में मध्यम और औसत बारिश होने की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग के अनुसार उत्तर प्रदेश में बने एक चक्रवात और बंगाल की खाड़ी से नमी आने की वजह से मौसम में बदलाव देखने को मिला है। मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी करते हुए राज्य के 26 जिलों में बारिश के साथ वज्रपात होने की संभावना जताई है। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में सभी नागरिकों को ठनके से बचने की सलाह दी है। मौसम विभाग ने खासकर किसानों के लिए चेतावनी जारी की है कि खेतों में जाने से पहले एक बार मौसम पर जरूर ध्यान दें। बिहार में हो रही अच्छी बारिश से किसानों को काफी लाभ हो रहा है। सितंबर महीने में हो रही लगातार बारिश के कारण जून जुलाई में कम बारिश होने से फसलों को जो नुकसान हुआ था उसकी कुछ भरपाई हो पा रही है।
बड़ी खबर में देखिए, बिहार में रजिस्ट्री कराना हुआ अब आसान, सरकार ने मधुबनी छोड़ सभी जिलों में शुरू की नई सेवा। जी हाँ, राज्य भर के निबंधन कार्यालयों में सोमवार से रजिस्ट्री शटल सेवा की शुरुआत कर दी गई है। इस सेवा के शुरू हो जाने से दस्तावेज का निबंधन कराने वालों को राज्य सरकार अपनी बसों में बिठाकर निबंधन कार्यालय तक ले जाएगी। यानी निबंधन कराने वाले पक्षकार अब रजिस्ट्री कार्यालय तक बस से मुफ्त सफर कर सकेंगे। इससे रजिस्ट्री कराने वाले लोगों को काफी सहूलियत मिलेगी। मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग का आयुक्त बी कार्तिक धनजी ने सोमवार को बताया कि मधुबनी को छोड़कर सभी जगह इसकी शुरुआत हो गई है। मधुबनी में कुछ तकनीकी समस्या थी, जिसे दूर कर जल्दी वहां भी शटल सेवा की शुरुआत कर दी जाएगी। इसके साथ ही शटल सेवा की नियमित मॉनिटरिंग भी की जाएगी। लगभग 200 बसों को शटल सेवा में लगाया गया है। रजिस्ट्री शटल सेवा की सबसे पहले शुरुआत पटना और मुजफ्फरपुर जिले में हुई थी। सात सितंबर को पटना जिले के बाढ़ व विक्रम निबंधन कार्यालय और मुजफ्फरपुर के पास व कटरा में शटल बस की सेवा की शुरुआत की गई थी। खबर में देखिए, भागलपुर में देखेगा अयोध्या के राम मंदिर का नजारा, दो साल बाद धूमधाम से शहर मनाएगा दुर्गा पूजा, सत्तर जगहों पर होगी मूर्ति की स्थापना। जी हाँ, भागलपुर में इस दुर्गा पूजा अयोध्या के राम मंदिर होने वाले हैं। कोरोना काल की वजह से दो साल बाद धूमधाम से दुर्गा पूजा का उत्सव मनाया जाएगा, जिसको लेकर शहर के मारवाड़ी पाठशाला में अयोध्या के राम मंदिर के तर्ज पर पंडाल बनाए जा रहे हैं, जो कि हर बार के शहर का सबसे बड़ा पंडाल बन रहा है। भागलपुर के लोग जब मारवाड़ी पाठशाला में मां दुर्गा के दर्शन करने जाएंगे तो उन्हें वह राम मंदिर के झलक देखने को मिलेगा। इसके अलावा शहर में कुल सत्तर से अधिक जगहों पर मां दुर्गा की प्रतिमा स्थापित की जाएगी, जिसमें पच्चीस जगहों पर भव्य पंडाल बनाए जा रहे हैं। इन सभी पच्चीस जगहों के पंडाल को अलग अलग जगहों पर स्वरूप दिए जा रहे हैं, जो देखने में वाकई मनमोहक होने वाला है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस साल नवरात्रि की शुरुआत छब्बीस सितंबर से हो रही है। उसी दिन कलश की स्थापना की जाएगी। कलश स्थापना शुभ मुहूर्त सुबह छह बजकर बीस मिनट से दस बजकर उन्नीस बजे तक है। वरिष्ठ पुजारी बताते हैं कि इस बार मां जगदम्बा का आगमन हाथी पर होने वाला है। ये संयोग कई साल बाद बने हैं। हाथी पर माता का आगमन होने का मतलब है कि अच्छी बारिश होना, जिससे किसानों को खेती में काफी लाभ मिलेगी। वहीं इस बार नवरात्रि का समापन पाँच अक्टूबर को विजयदशमी के साथ होगी। बड़ी खबर में देखिए, पाटलिपुत्र यूनिवर्सिटी ने पीजी का एकेडमिक कैलेंडर किया जारी, नया सत्र 12 अक्टूबर से होगा शुरू, पुराने सेशन का 3 नवंबर से शुरू होगा एग्जाम। जी हाँ, पाटलिपुत्र यूनिवर्सिटी में पीजी नए और पुराने सत्र 2020-22 का एकेडमिक कैलेंडर जारी कर दिया है। वहीं सत्र 2020-22 एमएच, एमएससी, एमकॉम और वोकेशनल कोर्सेज के थर्ड सेमेस्टर की कक्षाएं शुरू कर दी गई है। सी आई वन उनतीस और तीस सितंबर, सी आई टू बीस और इक्कीस सितंबर को होगा।
जारी हुए कैलेंडर के अनुसार कक्षाएं 22 अक्टूबर तक समाप्त हो जाएगी। सत्र 2020 से 22 के लिए एग्जाम 3 नवंबर से लेकर 10 नवंबर तक चलेगा। इसके बाद चौथा सेमेस्टर शुरू होगा, जिसकी कक्षाएं 19 जनवरी 2023 को समाप्त करने का लक्ष्य रखा गया है। फोर्थ सेमेस्टर के परीक्षा का आयोजन 23 जनवरी से लेकर 21 जनवरी 2023 तक की जाएगी। रिजल्ट 10 फरवरी को जारी कर दिया जाएगा। आपको बता दें कि सत्र 2021 से 23 सेमेस्टर टू की कक्षाएं 22 अक्टूबर तक समाप्त हो जाएंगे। एग्जाम 3 नवंबर से लेकर 10 नवंबर तक चलेगा। उसके बाद 18 नवंबर को इसका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। इसके बाद फिर सेमेस्टर थर्ड की कक्षाएं शुरू होगी और इसकी परीक्षा का आयोजन 23 जनवरी से 21 जनवरी 2023 तक किया जाएगा। रिजल्ट 10 फरवरी 2023 को जारी कर दिया जाएगा। फोर्थ सेमेस्टर की कक्षा 1 फरवरी 2023 से शुरू होगी और 30 अप्रैल 2023 को समाप्त हो जाएगी। वहीं परीक्षा का आयोजन 3 मई से लेकर 12 मई 2023 तक किया जाएगा और रिजल्ट 31 मई को जारी किया जाएगा। खबर में देखिए, बिहार में शिक्षा विभाग ने दी है खुशखबरी, चौवन हजार शिक्षक व प्रयोगशाला सहायकों की जल्द होगी नियुक्ति। जी हाँ, बिहार सरकार रोजगार को लेकर सक्रिय दिख रही है। कई विभागों में वैकेंसी पहले से ही निकाली गई है। इसके अलावा कई विभाग नई वैकेंसी निकालने की तैयारी कर रही है। शिक्षा विभाग ने युवाओं को बिहार में सरकारी जॉब को लेकर खुशखबरी दी है। राज्य में जल्द ही प्लस टू विद्यालयों में प्रयोगशाला सहायकों, कंप्यूटर शिक्षक एवं विद्यालय सहायकों के कुल चौवन हजार सात सौ तीन पद सृजन करने की तैयारी की जा रही है। इन पदों को जल्द ही कैबिनेट से मंजूरी मिल सकती है। कैबिनेट से मंजूरी मिलते ही इन पर नियोजन की कवायद शुरू हो जाएगी। वहीं बिहार में सभी 9,360 प्लस टू स्कूलों में प्रति विद्यालय तीन प्रयोगशाला सहायकों की नियुक्ति की जाएगी। सहायकों की नियुक्ति भौतिक विज्ञान, रसायन शास्त्र एवं जीव विज्ञान विषय के लिए होगी। इस तरह राज्य के सभी प्लस टू स्कूलों में कुल अट्ठाईस हजार अस्सी पद के सृजन की तैयारी की गई है। इसके साथ ही सभी प्लस टू स्कूलों में 7,360 कंप्यूटर शिक्षक की भी नियुक्ति की जाएगी। में देखिए, बिहार में बढ़ेगा प्याज का उत्पादन, सरकार किसानों को देगी 50% सब्सिडी। जी हाँ, बिहार में प्याज की बढ़ती खपत को देखते हुए सरकार ने इसके उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए एक विशेष योजना तैयार की है। नीतीश कुमार की सरकार में बागवानी फसलों का उत्पादन बढ़ा है। राज्य सरकार फल से लेकर फूल, सब्जी और दूसरे बागवानी कार्यों के लिए प्रोत्साहन योजनाएं चला रही है। इन योजनाओं के जरिए किसानों को बागवानी फसलों की खेती के लिए इकाई लागत पर सब्सिडी दी जाती है ताकि खेती में खर्च को कम करके मुनाफे को बढ़ाया जा सके। इसी कड़ी में राज्य कृषि विभाग और उद्यान निदेशालय की तरफ से किसानों को मगही पान चाय के लिए पहले से 50% तक की सब्सिडी दी जा रही थी। अब बिहार सरकार ने फैसला किया है कि प्याज की खेती के लिए भी 50% तक की सब्सिडी जाएगी। इसके लिए कृषि विभाग द्वारा किसानों से ऑनलाइन आवेदन भी मांगे गए हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि प्याज की खेती के लिए अंठानबे हजार अधिकतम इकाई लागत पर 50% तक के अनुदान यानी उनचास हजार रूपये आर्थिक अनुदान दिया जाएगा। बिहार राज्य सरकार द्वारा चलाई जा रही विशेष उद्यानिक फसल योजना के तहत आर्थिक अनुदान का लाभ लेने के लिए कृषि विभाग उद्यान निदेशालय की official website horticulture dot Bihar dot government dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं।
अधिक जानकारी के लिए नजदीकी जिले में सहायक निदेशक उद्यान से संपर्क करके भी आर्थिक अनुदान का फायदा ले सकते हैं। बड़ी खबर में देखिए, बिहार के सरकारी अस्पताल में पहले लेजर सर्जरी, आईजीआईएमएस में उन्नीस हजार से लेसिक लेजर सर्जरी, आंखों से चश्मा भी उतर जाएगा। जी हाँ, बिहार के किसी सरकारी अस्पताल में पहली बार लेसिक लेजर के जरिए आंखों का चश्मा हटाया गया। तीन लोगों की आंखों के लेसिक लेजर से इलाज किया गया। आईजीआईएमएस के क्षेत्रीय चक्षु संस्थान में दिल्ली एम्स के राजेंद्र प्रसाद नेत्र संस्थान के डॉक्टर प्रोफेसर राजेश सिन्हा ने इसके लिए पटना आए थे। आईजीआईएमएस में डॉक्टर नीलेश मोहन ने उनके सहयोग से इलाज किया। आपको बता दें कि प्राइवेट अस्पतालों में एक आंख के लिए यह सुविधा लेने पर बीस हजार देने होंगे। वहीं आईजीआईएमएस में खर्च आएगा साढ़े नौ हजार का। लेसिक लेजर सर्जरी के दौरान पुतली को फिर से नए सिरे से आकार दे दिया जाता है। साथ ही आपको बता दें कि चश्मा हटाने के LASIK surgery one time procedure होता है। अठारह साल से ऊपर व्यक्ति को ही यह किया जा सकता है। अठारह से ऊपर चालीस तक किया जा सकता है। आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह बिहार के डेली न्यूज देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।